साथियों नमस्कार। कई बार बच्चा देने के बाद अक्सर हमारी गाय के थनों में समस्या हो जाती है, यानी थनैला हो जाता है। उस कंडीशन में अगर हम ध्यान ना दें, समय पे पशु चिकित्सक की मदद ना लें, तो कई बार थन भी चले जाते हैं, बहुत बड़ी दिक्कत होती है और ये डेयरी फार्म को नुकसान पहुंचाने वाली सबसे बड़ी बीमारी है। हमारे पास एक ऐसा नुस्खा है जिसे अगर बच्चा देने से पहले दिया जाए तो किसी भी सूरत में थनैला हमारी गाय को नहीं होगा। और वो नुस्खा जो है उसमें हमें तीन चीज़ें लेनी है। पहली चीज़ है हल्दी। हल्दी हमें आधा किलो लेनी है और 10 दिन में 10 दिन में हमें आधा किलो हल्दी अपने पशु को दे देनी है बच्चा देने से पहले। यानी हमें लगे कि लगभग 10 दिन बाकी है, उस समय आप 50 ग्राम हल्दी पर डे देना शुरू कर दें। लेकिन उसके साथ हमें 25 ग्राम आंवला पाउडर मिलाना पड़ेगा। आंवला जो सूखे आंवले आते हैं उन्हें आप ले आएँ, उन्हें कूट लें, पीस लें। हल्दी के भी गंठिया लाने हैं, उन्हें कूटने हैं, पीसने हैं, फिर दोनों का पाउडर बना लेना है। हमें हल्दी जो लेनी है वो आधा किलो लेनी है और आंवले जो लेने हैं वो 250 ग्राम यानी एक पाव लेने हैं। फिर इन दोनों का पाउडर जो है हम मिक्सअप भी कर लेते हैं या अलग-अलग लेना चाहें मात्रा के हिसाब से तो ले सकते हैं। 50 ग्राम पर डे हल्दी और 25 ग्राम आंवला देना है। लेकिन इन्हें देना कैसे है, हमें रोज़ डेढ़ सौ एम एल, सौ एम एल भी ले सकते हैं तो डेढ़ सौ एम एल भी ले सकते हैं। अगर मान लीजिए वज़न ज़्यादा है 5 क्विंटल के आसपास तो आप डेढ़ सौ एम एल ले लें। अगर 3-4 क्विंटल ही है तो आप 100 एम एल देसी घी रोज़ लें और उसे गर्म करें। जब वो गर्म होता है, हल्का सा गर्म करना है, ज़्यादा नहीं करना है एकदम से। जब वो गर्म होता है उसी समय उसमें हमें हल्दी और आंवले का जो पाउडर हमने तैयार किया था उसको मिला देना है और उसे मिला करके अच्छी तरीके से मिक्सअप कर लेंगे। उसके बाद किसी भी चीज़ में मिला करके आप खली में मिला सकते हैं, आप अनाज में मिला सकते हैं, आप किसी भी सोर्स से दे सकते हैं। हमें अपनी गाय को देना है। अगर ये बच्चा देने से 10 दिन पहले आप कर लेते हैं तो थनैला होने की संभावनाएं बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगी।